हेलो साथियों, नमस्कार। कैसे आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। आपको सीरीज कैसी लग रही है? जीके के ऑफिशियल पेपर जो आपके 2023 के अंदर आए हैं वो बेटा हम सारे देख रहे हैं और हम सारे ही पेपर करके हटेंगे। रीजन बीइंग कि बेटा जनरली होता क्या है ना कि हम चीज़ें पढ़ते हैं, पढ़ते हैं और पढ़ते जाते हैं, बट हम क्या नहीं करते, हम ये नहीं समझने की कोशिश करते कि पहले पेपर आता कैसे है, आखिर ये पेपर में पूछना क्या चाहते हैं। हमने पढ़ लिया कि किसी ने बता दी लूसेंट पढ़ लो, किसी ने बताया कि ये वाली बुक पढ़ लो। तो इसके लिए सबसे पहले विशेष जरूरी है हमें कि पहले हम प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ें, उसके अंदर क्या आया है, देन उसके बाद हम आगे बढ़े। Good evening, good evening to all. सभी को मेरा सलाम, सत श्री अकाल, आदाब, जय हिंद, वंदे मातरम। चलिए शुरुआत कर देते हैं क्लास की। ठीक है मेरे भाई, प्रीवियस ईयर पेपर है, आज भी हम प्रीवियस ईयर पेपर ही देखेंगे। ये भाई हमारे कुछ सिलेक्शन है, ये देख लो, फैक्ट्री है हमारी सिलेक्शन की। देखो ऑफिशियल पेपर है बेटा 10 अक्टूबर का। कब का है? 10 अक्टूबर का ऑफिशियल पेपर है और आपको बताना है पहले सवाल का उत्तर। बड़ा आसान सा है, सोचोगे भाई ये तो हमें आता है, बहुत आसान है सर ये तो। चलो आता है तो फिर बेटा आंसर भी बताना है। In email what does the acronym CC. ऐसा होता है ना कि मुझे सीसी में लग लेना। जब आप किसी कॉर्पोरेट में जाओगे या किसी कंपनी में जाओगे ना, तो आपका सीनियर पता है क्या बोलता है कि इसको ये मेल भेज रहे हो तो मुझे सीसी में रख लेना। सीसी में मतलब इसकी एक कार्बन कॉपी, जैसे उस एक ईमेल की, उस ईमेल की एक कॉपी उसी के पास भी चली जाएगी। तो ये जनरली आउटलुक में होता है सीसी का कॉन्सेप्ट। अपने आप तो जल्दी यूज नहीं करते होगे। क्या आता है बेटा? कार्बन कॉपी। ठीक है, पहले का ये कंटेंट कॉपी नहीं बेटा, ईमेल में कार्बन कॉपी होता है। सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी। मैंने आपको बताया ना, जब कभी आप कॉर्पोरेट में या किसी ऑर्गेनाइजेशन में जेई भी बनोगे ना, तो आपके जो ऊपर के एक्शन है ये सब जो होंगे वो कहेंगे कि आप इस पर्सन को मेल भेज रहे हो तो इसमें मुझे सीसी में रख लेना, कार्बन कॉपी मेरे पास भी आ जाए। तो क्या है भैया, कार्बन कॉपी इसका आंसर हो जाता है। ठीक है भैया, कार्बन कॉपी। दूसरा सवाल है, which of the following charge the regulating money supply. अच्छा, मनी सप्लाई को इंडिया के अंदर कौन रेगुलेट करता है? वही 10 अक्टूबर का पेपर लेके चल रहे हैं। आंसर जल्दी जल्दी बता दोगे तो इससे आपका पेपर रिवाइज हो जाएगा, आपको पता चल जाएंगी बेटा कि क्या सवाल आते हैं और कैसे सवाल आते हैं।
पहले का सी शुभम बिल्कुल सही है ना। सर जीके कुछ नहीं समझ आ रहा, कैसे पढ़ें, कुछ बताएं। जीके का ना सबसे बढ़िया एक ही तरीका होता है बेटा, जीके ना एक मैंने शुरुआत में ही बताया था, एक सागर की तरह इतनी बड़ा है जीके कि आप पढ़ते पढ़ते आ, मतलब ये बोर हो जाओगे, आप समझ नहीं पाओगे पढ़ना क्या है। पर जो अगर एग्जैक्ट चीज़ें मिल जाए ना आपको तो उसमें मज़ा आने लगता है। जैसे आप टेस्ट दो, अगर टेस्ट में चीज़ें समझ आ रही हैं आपको, क्वेश्चन हो रहे हैं आपके, तो आपको लगेगा कि मुझे चीज़ें आ गई। और सबसे बढ़िया छोटे छोटे नोट्स बनाओ। अब जैसे मैंने कार्बन कॉपी बताया ना, आप लिख लो, फिर उससे ईमेल से रिलेटेड जितने भी सवाल है वो लिख लो। अगर आप इस तरह से सारी चीज़ें लिख लेंगे ना तो मैं बता रहा हूँ एक महीने करके देख लो, जीके को ना लिख के देखो, पढ़ के नहीं, आप लिख के देखो, एक महीने के अंदर बेटा बहुत अच्छी जीके कर लोगे आप। चलिए आंसर दे रहे हैं आरबीआई, बिल्कुल सही भाई, जो आरबीआई दे रहा है वो सही आंसर है। आरबीआई हमारी मौद्रिक नीति कहते हैं इसको, क्या मौद्रिक नीति बनाता है, मौद्रिक नीति बनाता है। और इसमें क्या जो हमारे रिवर्स रेपो रेट है, क्या reverse repo rate, reverse repo rate जिसे हम क्या कह देते हैं, आर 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 है ना, रिवर्स रेपो रेट। और एक होती है repo rate, repo rate R R कह देते हैं इसको, रेपो रेट। ये सारी जो रेट होती है ना कि भाई अभी आपके लोन पे क्या रेट लगेगी क्या नहीं लगेगी, ये सारा decide Reserve Bank of India ही करता है। तो दूसरे का हमारा आंसर हो जाता है फर्स्ट। तीसरा आ जाता है, बड़ा प्यारा सवाल है यार, सभी उत्तर देंगे इसका क्या होगा। What type of lens does the upper part of bifocal lens have? कि ऊपर के पार्ट में कौन सा होता है। बाईफोकल लेंस होते हैं कि भाई अगर हम देखें तो दो तरह के देख सकते हैं कि भाई अपर पार्ट और लोअर पार्ट। तो आप इस चीज को कैसे एनालाइज करोगे कि भाई हमें ये नहीं आता कि अपर पार्ट पे कौन सा होगा, लोअर पे कौन सा होगा। तो आप ना एक चीज एनालाइज करो, कभी कभी ऐसे करके और ऐसे करके देखते हैं ना, आदमी ऐसे करके देखते हैं, तो कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस में से ही कौन सा होगा। तो जो कॉनकेव होता है तो इसमें क्या होता है, इसमें बेटा दूर की चीज समझ नहीं आती और कॉनकेव में पास की नहीं आती। तो कौन सा यूज होता है, जब ऊपर वाले पोर्शन में जो होता है ना, एक तो नीचे होता है छोटा छोटा, ऊपर वाले में कॉनकेव लेंस होता है। क्या याद रखेंगे, अवतल दर्पण, अवतल दर्पण होता है। अब का मतलब ही तल से ऊपर है। अगर आप हिंदी में चले गए ना, अब का मतलब ही ऊपर है, तो तल से ऊपर, शीशे से ऊपर जो होता है ये होता है कॉनकेव या अवतल लेंस। बाईफोकल लेंस उनके लगता है जिनकी दूर की और पास की दोनों नजर कमजोर हो जाती है। तेरह का बी कॉनकेव, कॉन्वेक्स जो भी कह रहा है भाई गलत है, कॉनकेव आप याद रखोगे।
आ जाओ। Identify the group fibre which are produce in India large scale. देखो सारे सवाल जो आप 50 सवाल आज बेटा देखोगे ना, ये मान के चलो आपकी जनरल नॉलेज सही है कि भाई कहाँ कितना प्रोड्यूसिंग किस चीज का होता है, सारी चीजें उसी से है। तो बताएंगे फोर्थ का आंसर क्या होगा मेरे सारे साथी कि भाई क्या होता है, बहुत हाई लेवल पे होता है जूट और कॉटन। और मैंने बताया जूट के मामले में वेस्ट बंगाल, क्या बेटा वेस्ट बंगाल, या हम कह देते हैं पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल क्यों है? क्योंकि बेटा जो हमारी सारी नदियां हैं पश्चिम बंगाल में जाके क्या है वहां पे इनका फ्लो बहुत कम हो जाता है, तो जूट के लिए बहुत है। कॉटन में अगर हम बात करें तो गुजरात टॉप पे आता है बेटा। क्या कौन सा स्टेट टॉप पे आता है? गुजरात। अगर हम दालों की बात करें तो दालों में हमारा कौन सा आता है? तो एमपी को टॉप माना जाता है भारत के अंदर। वीट में अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश, क्या बेटा उत्तर प्रदेश टॉप पे आता है, सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश होता है। अगर हम कॉफी की बात करें तो कॉफी में कर्नाटक टॉप पे रहता है, कर्नाटक के अंदर सबसे ज्यादा कॉफी होती है। टी में असम आता है। तो ये सारी चीजें बेटा याद रखेंगे। आंसर हमारा ए हो जाता है, जूट और कपास भारत में जिसका सामूहिक रूप से उत्पादन होता है। चलो, हु एनेक्स द पंजाब, क्या भाई दूसरे अगल सिख युद्ध के परिणाम पंजाब राज्य को ब्रिटिश में किसने मिला दिया? अब जो एंग्लो सिख युद्ध है बेटा, मैं इसकी सारी चीजें आपको बताऊंगा कि भाई किसने मिलाया और किसने नहीं, पहला कब हुआ था, दूसरा कब हुआ था, सारी चीजें बताएंगे। अभी आप आंसर दोगे फोर्थ का आंसर। जो भी शुभम, अनुभा, रो-, राहुल, रोहित, कुणाल भाई आपके आंसर सभी के सही हैं, शानदार आप आंसर दे रहे हो, सभी बताएंगे। तो कौन था मेरे भाई? लॉर्ड डलहौजी। जब दूसरा युद्ध हुआ था एंग्लो सिख वार, पंजाब जिसमें क्या कर लिया था इन्होंने, कब्जा लिया था। जो पहला वाला पंजाब युद्ध हुआ था वो एक संधि से खत्म हो गया था, जबकि दूसरे वाले में ये कब्जा लिया गया था। तो सेकंड हमारा उत्तर होता है लॉर्ड डलहौजी। आओ अब ये चीजें समझ लो बेटा, क्योंकि अगर इसने पहला पूछा है तो जरूर कहीं ना कहीं आपसे दूसरा पूछेगा। तो आओ समझ लो कि क्या है। एंग्लो सिख वॉर जो चली थी 45 से लेके 49 के बीच के अंदर चली थी। पहली सिख वॉर जो हुई थी वो 45 से 46 के बीच में हुई थी। और दलीप सिंह, दलीप सिंह बेटा जो बाद में इंग्लैंड चले गए थे, दलीप सिंह और लॉर्ड हार्डिंग, क्या बेटा ये वाली चीज याद रखें, पहली अगर हुई थी, जैसे अगर इसमें पूछ लिया क्या बेटा कि भाई लॉर्ड डलहौजी, तो अगर फर्स्ट की बात करता तो लॉर्ड हार्डिंग, याद रखो ये वाली चीजें आती हैं। हार्डिंग, लॉर्ड हार्डिंग किसके बीच में पहला जो एंग्लो सिख वार हुआ था वो लॉर्ड हार्डिंग के समय हुआ था, ठीक है, ये याद रखोगे। और ये ट्रीटी और लाहौर, यही सवाल आता है कि लाहौर की संधि किस युद्ध के बाद हुई, तो आपको याद रखना है नाइनटीन एटीन फोर्टी सिक्स के अंदर तो ये संधि हुई, और किसके बीच में हुई, तो जो आपका ये लॉर्ड हार्डिंग था और सिखों के बीच में दलीप सिंह के बीच में ये संधि हुई। दलीप सिंह को क्या है, ब्रिटिश भेज दिया और लंदन में तभी से पंजाबियों का जाना यूके के अंदर स्टार्ट हो गया। इंग्लिश ओवर द सिख, है ना, रिजल्ट क्या था, English edge over the Sikh. जो अंग्रेज थे उन्होंने सिख पे थोड़ी सी बढ़त बना ली थी। फिर दूसरी लड़ाई हुई छियालीस के दो साल बाद ही, इसमें क्या थे, डलहौजी थे। और दूसरा कौन था, मोहम्मद खान, दोस्त मोहम्मद खान। ये सवाल आता है कि दोस्त मोहम्मद खान, मोहम्मद खान किससे संबंधित है, तो ये दूसरे सिख वॉर से संबंधित है, जिससे क्या लॉर्ड डलहौजी था। और इसमें क्या है, सीज ऑफ मुल्तान, और इन्होंने पंजाब को एनेक्स या पंजाब पे कब्जा पूरी तरह से कर लिया था। डलहौजी एनेक्स दी पंजाब। ये दोनों चीजें आप याद रखना, सिख वॉर से आ जाती है। जैसे आपने देखा एंग्लो नेपाल वॉर है ना, जो संगोली की संधि 1816 में थी, तो वैसे ही ये भी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ये आपको सबको नोट्स में मिल जाएगा। अब आ जाओ अगला, छठा, कौन सी क्रिप्टोग्राफी तकनीक डेटा के एन्क्रिप्शन और डिक्रिप्शन दोनों के लिए एकल कुंजी का उपयोग करती है? देखो ये कंप्यूटर से सवाल हैं आपके, कितने प्यारे सवाल हैं, बड़े सवाल हैं, तो आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या होगा? Symmetric, hashing, asymmetric and public key encryption. तो अगर आपने कंप्यूटर अच्छे से पढ़ा है तो इसका आंसर बेटा आप मार्क कर लेना, सिमेट्रिक एन्क्रिप्शन। अब आपको क्या करना है, इन सब चीज का मतलब जानना है, क्योंकि ये इनसे सवाल बनेगा, है ना। गूगल पे टाइप करना और मतलब जानना, आप सारी चीजें रिवाइज कर लो। सर लोड क्या होता है? भाई लोड इन्होंने लगा रखा था, मुझे पता है ये बोलना बिल्कुल ठीक नहीं है, पर हम नाम को याद रखने के लिए लोड लगाना पड़ा है, क्योंकि इनके नाम है। जनरली इतने अच्छे लोग तो थे नहीं, है ना, कि लोड लगाएं। और बेटा आजकल तो सब चीजें कहने की हैं, आज भी कोर्ट में लोग लॉर्डशिप ही बोलते हैं, जबकि सर भी बोल सकते हैं। तो सब चीजों को छोड़ो, अपने जो मतलब की चीजें उनको लेते हैं ना यार, क्या चीजें हम किसी चीज में पढ़ते हैं। तो छठे का हमारा वन आंसर हो जाता है। फेयरवेल माय फ्रेंड, सातवें का आंसर बताएंगे किसकी बुक है। फेयरवेल माय फ्रेंड किसकी बुक है? एक म्यूजिशियन है, उनकी एक एल्बम है, बड़ी प्यारी, मतलब मेलोडी के गीत है इसमें, तो बताना है। शिव कुमार, पंडित रविशंकर, भीमसेन जोशी या कुमार गंधर्वा। तो पंडित रविशंकर की क्या है बेटा ये फेयरवेल माय फ्रेंड वाज एक, एक एल्बम है जो म्यूजिक की है, ठीक है। सर लोड ना बोलो, बिल्कुल भाई नहीं बोलेंगे, चलो लोड नहीं, इन्हें एक बोल लेते हैं कुत्ता डलहौजी। <laughs> ठीक है, कुत्ता डलहौजी, कुत्ता हार्डिंग। पहले में कुत्ता हार्डिंग था, दूसरे में कुत्ता डलहौजी था, ठीक है मेरे भाई, अब ठीक है। The style of Bengal during the period between ninth and eleventh century क्या कहते थे उसको? आठवें का आंसर देंगे।
कि भाई जो स्टाइल था बंगाल में वो नाइन्थ और इलेवेंथ में उसको क्या कहा जाता था, जल्दी उत्तर दे दो सारे साथी। तो आठ का देखो पाला स्टाइल कहा जाता था। अगर हम बेसर की बात करें तो ये नॉर्थ इंडियन और गुजरात वाले रीजन में पाया जाता है। पंचायतन स्टाइल और नागरा स्टाइल ये नॉर्थ इंडिया का पार्ट है बेटा। कौन सा? नॉर्थ इंडिया में। एक ऐसा ही होती है बेटा द्रविड़ स्टाइल, द्रविड़ इसको साउथ इंडिया के अंदर है, है ना, मंदिरों की। इसकी विशेषता ये है कि इसमें गोपुरम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? गोपुरम। ये वाला सवाल बनता है कि गोपुरम किसमें पाया जाता है? द्रविड़ स्टाइल के मंदिरों में, ठीक है। वेसर शैली जो गुजरात के मंदिर हैं वो वेसर शैली के होते हैं। यस सर, ब्रिटिश वालों को रिस्पेक्ट देने का नहीं, बिल्कुल नहीं देने का भाई, है ना। तो आंसर आप मार्क कर लो चौथा। The average depth of continental slope range. देखो भैया, मारे जो आपका तेईस वाला पेपर था ना, एक चीज मैं बता दूं, एग्जामिनर ने क्यों नहीं, पता नहीं क्या था, या तो वो विशेषज्ञ था इस सब्जेक्ट का या क्या, मैरिन इकोलॉजी से बहुत ही सवाल पूछे थे। नौ तारीख का हमने कल देखा था, मैरिन से तीन सवाल थे, आज भी दो से तीन सवाल मिलेंगे, तो इसलिए जरूरी है मैरिन इकोलॉजी पढ़ो। आप नदी नाले रिएक्टर ये सारी चीजें, पर्वत पहाड़ तो पढ़ लेते हो बेटा, पर कभी-कभी थोड़ा डीप वाला भी पढ़ते हैं। तो कौन सा है? तो ये है 200 से 300 मीटर की ढलान होती है कॉन्टिनेंटल स्लोप की। और आ जाओ बेटा, मैं तो आपके लिए सारी चीजें रेडीमेड लाता हूं आपको चीजें समझने के लिए। कहाँ है हमारा लॉ ऑफ सी? ये हमारा लॉ ऑफ सी है बेटा। इस चीज को देखो एक बार, समझो, है ना, समझो, आप समझ जाओगे यहीं पे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। देखो ये ना, अभी तो इसने पूछ लिया सी, ये मैंने पूरी एक यूएन की वेबसाइट है उसी से उठाया है, है ना। देखो मैं बताता हूं, अभी तो इसने डेप्थ पूछ ली, जनरली ये क्या पूछता है? लेंथ पूछता है बेटा, लेंथ। जैसे कि अगर हम बात करें कि 12 नॉटिकल माइल तक क्या होता है? टेरिटोरियल सी। जो 12 नॉटिकल माइल है इस तक क्या होता है बेटा? टेरिटोरियल सी। मतलब यहाँ पे भारत कोई भी देश, अगर हम टेरिटोरियल सी के अंदर जो 12 नॉटिकल माइल की डिस्टेंस है उसके अंदर कुछ भी एक्टिविटी कर रहे हैं तो कोई हमें कुछ भी नहीं कह सकता। और अगर हम आगे बढ़ जाते हैं तो हमारा आ जाता है बेटा कंटीजियस जोन। क्या आ जाता है? कंटीजियस जोन, जो 12 प्लस 12 24 नॉटिकल माइल तक है। और इसमें हम खदान कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? खदान। खदान क्या होता है बेटा? जैसे पेट्रोल निकलता है ना, तो पेट्रोल मैरीन में भी निकल सकता है, वो हम इस जोन में जाके निकल सकते हैं। और ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है बेटा 200 मीटर तक। कितने तक? 200 नॉटिकल माइल तक। और 200 नॉटिकल माइल तक हम जो भी हीरे जवाहरात जो डायमंड होते हैं उनकी क्या कर सकते हैं बेटा? खुदाई कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं। उसके बाद हाई सी आ जाता है और फिर डीप सी बेड हो जाता है। चार तरह की ये चीजें पाई जाती हैं, इनको याद रखना। टेरिटोरियल सी की कितनी है? 12, और कंटिन्यूअस जोन की कितनी है बेटा? 24, और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन 200 नॉटिकल माइल तक होता है।
माइनिंग, बिल्कुल सही कह रहे हो, माइनिंग है ना। चलो आगे देख लेते हैं अपना अगला सवाल, इसका आंसर लिख लेना 200 से 300 मीटर तक डेप्थ में। Which disease refer the spectrum of circular course by vitamin A की डेफिशिएंसी से क्या होता है बताएंगे 10 का, ये मैं पहले भी करा चुका हूं बेटा। जीरोप्थैल्मिया, जीरोप्थैल्मिया होता है किससे? विटामिन ए की डेफिशिएंसी से। ये सारे विटामिन से सवाल है। जैसे अगर विटामिन ए का नाम पूछ ले कोई बेटा, क्या पूछ ले? विटामिन ए का नाम बता दो सर, तो इसका नाम बता देते हैं हम आपको रेटिनोल, है ना। रेटिनोल ये वाला स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। किसके लिए? विटामिन ए की जिसमें भरपूर मात्रा है वो विटामिन ए स्किन और आई साइट के लिए। किसके लिए बेटा? आई साइट के लिए बहुत अच्छा होता है। आई साइट जनरली जिसकी आंखें अच्छी होती हैं उसके अंदर विटामिन ए भरपूर मात्रा में होता है। ठीक है मेरे भाई, good evening sir, good evening भाई, थोड़ा सा लेट हो गए आप, है ना। कैटरेक्ट और ये सब तो पता ही है। The Brahmaputra when enter India Arunachal Pradesh क्या कहा जाता है जब ब्रह्मपुत्र एंटर करती है? देखो अरुणाचल प्रदेश में जब एंटर करती है तो दिहांग कहते हैं। जब ये नेपाल के अंदर होती है, किसके अंदर? नेपाल के अंदर होती है तो इसको सोंगपो कहते हैं। क्या कहते हैं? सोंगपो। लोहित बेटा इसकी क्या है? ट्रिब्यूटरी है। ट्रिब्यूटरी किसकी है बेटा? ट्रिब्यूटरीज है ये हमारी ब्रह्मपुत्र नदी की ट्रिब्यूटरी। जमुना किसको कहते हैं? जमुना इसको कहाँ पे कहते हैं ये आप बताना, किस नदी का नाम जमुना है? बांग्लादेश के अंदर कही जाती है। मैं ऑप्शन दो ही देता हूं, गंगा या ब्रह्मपुत्र, ये आपको बताना है बेटा सभी को। ए आंसर बिल्कुल सही है। देखो ये कितना प्यारा सवाल पूछा है, और मतलब पीरियोडिक टेबल तो आपके लिए ये मान के चलो बेटा कि एक दो नंबर सेव करती है। दो नंबर अगर वो गलत हो जाते हैं तो ढाई नंबर है, तो ढाई नंबर पीरियोडिक टेबल दे रही है हर एग्जाम में, और कॉन्फिडेंस बिल्ड अलग कर रही है। और वो जब ढाई नंबर बेटा आप गेन कर लेते हो ना, तो आप दसियों लाख लोगों से आगे पहुंचते हो। अगर कंपटीशन छोटा है तो लाखों लोगों से आगे पहुंचते हो, है ना। तो पीरियोडिक टेबल बांग्लादेश, बिल्कुल। किसने दी थी कि भाई एटॉमिक वेट के हिसाब से किसने दी थी? तो जैसा सभी को पता है मेंडलीव की, है ना, डेमरेट मेंडलीव ने क्या एटॉमिक वेट के अंदर दी थी, हेनरी मोजले ने नंबर के ऊपर दी थी। दोनों आते हैं सवाल कि एटॉमिक नंबर किसने दी, एटॉमिक नंबर पे किसने दी, तो ये हेनरी मोजले, और एटॉमिक वेट के अनुसार दिमित्री मेंडलीव, जिसे मेंडलीव की आवर्त श्रेणी भी कहते हैं, उसके द्वारा दी गई थी।
तरंग पे चाइना में, तरंग जो चाइना में कहते हैं, जहां से निकलती है वहां तो थोड़ा सा ही है। जनरली ये कहाँ से निकलती है? कैलाश मानसरोवर से निकलती है, राकास ताल से, तो वहां पे तो बहुत ही छोटा सा एरिया कवर करके आती है, वो तो कब जाना चाह रहा है चीन। तो तेरहवा, which of the following dance perform the woo rain goods goods rain for harvest in Bihar. ये फगुआ होता है। क्या होता है बेटा? फगुआ बनाते हैं बिहार के अंदर, जब अच्छी वर्षा और अच्छी फसल के लिए देव इंद्र को प्रसन्न करने के लिए कौन सा नृत्य किया जाता है? फगुआ बिहार के अंदर किया जाता है। डांस होता है, इससे क्या होता है, इंद्रदेव की पूजा होती है कि भाई भगवान जी बरसों आके और हमारी फसल को अच्छा बनाओ। तो क्या है बेटा? फगुआ। अगला देख लेते हैं फोर्टीन। ये तो एकदम आपका ये मान के चलो क्या है, अगर आप जनरली देखोगे, देखो पढ़ा लिखी सबसे ज्यादा लिटरेसी किसमें है? केरल में। सबसे ज्यादा सेक्स रेशियो किसमें है? केरल के अंदर। अगर वो पूछ रहा है कि सबसे कम lowest lowest percentage of poverty कहाँ मिलेगी, तो भैया जहां पे एजुकेशन बढ़ जाती है या एजुकेशन ज्यादा आ जाती है तो वहां पे क्या होती है बेटा, पॉवर्टी भी कम मिलती है केरल के अंदर। 2021 का करंट पूछा था, पर अगर जनरली भी आप सोचते तो शायद इसका आंसर दे जाते। ठीक है भाई, चलो ये आ गया बहुत प्यारा सवाल, which of the following planet is not one of the four outer planet, है ना। एक इनर होते हैं, एक आउटर प्लेनेट होते हैं, आउटर और इनर, है ना। ये गैसियस होते हैं, कैसे होते हैं बेटा? गैसियस। और ये टेरिस्ट्रियल होते हैं, है ना, टेरिस्ट्रियल होते हैं ये वाले, और ये होते हैं गैसियस आउटर प्लेनेट। तो इसमें से पूछा है कौन सा नहीं है। पंद्रहवें का आंसर बताओ, अगर आप जानते होगे तो मार्स, है ना। मार्स क्या है भैया? मंगल ग्रह जिसको हम कह देते हैं, आज दिन भी है मंगल, तो मंगल ग्रह आउटर प्लेनेट में नहीं आता। समझ लोगे? समझाओ इस चीज को, आ जाओ। आउटर इनर का आज कॉन्सेप्ट ही खत्म कर देते हैं यहीं क्लास के अंदर, यहीं क्लास के अंदर बेटा खत्म करके चलेंगे सारी चीजें, एक भी चीजें ऐसे नहीं है जो आपको छोड़ दूंगा। ये है भैया आउटर इनर प्लेनेट, ठीक है। अब इनकी विशेषता भी दिखा देता हूं आपको मेरे भाई, है ना, देख लो सारी चीजें क्योंकि आपके पेपर में जनरली आती है। ये इनकी विशेषता है, तो आप समझो। देखो आउटर प्लेनेट कौन से हैं बेटा, ये देखो, ये बाहर के आउटर प्लेनेट है ना, इन पे मत जाना, ये तो राशियां दे रखी हैं। प्लूटो, नेपच्यून, यूरेनस और क्या सैटर्न। जनरली इन पे रिंग होती है। देखो शनि ग्रह जो है ये आउटर प्लेनेट में आता है, किसमें? आउटर में। और जुपिटर भी किसमें आता है? आउटर में। जुपिटर को हम क्या कहते हैं? बृहस्पति। तो दो मेन ग्रह, जो दो मेन ग्रह हैं वो आउटर में कौन कौन से आते हैं? बृहस्पति और शनि। जबकि मार्स, अर्थ, वीनस और मरकरी, बुध, शुक्र, अर्थ और मंगल किसमें आते हैं बेटा? ये आते हैं इनर प्लेनेट में, ये आते हैं इनर प्लेनेट में और ये आते हैं आउटर में। याद रखोगे, अगर ट्रिक बनानी है तो बना लो कुछ भी।
सुन सुन प्लूटो, क्या भाई सुन प्लूटो, सुन प्लूटो मतलब भाई सुन प्लूटो तू तो बाहर जा रहा है। और अगर इससे बनाओगे तो क्या बनाओगे, मैम, मैम वी, ऐसे बना लो कुछ भी कि भाई मार्स और क्या अर्थ हमारी और ये मरकरी और वीनस। तो इस तरह से आप अपनी ट्रिक भी बना सकते हो बेटा। अब इनकी विशेषता जान लो इनर और आउटर की। कंपोज्ड ऑफ रॉक, क्या होता है रॉक, तभी इन्हें टेरेस्ट्रियल कहते हैं। जैसे भारत के अंदर भी क्या, अर्थ के अंदर क्या है, रॉक है। गैसेस होते हैं भैया, इनके अंदर कोई रॉक वॉक नहीं होती, ये गैसेस होते हैं। हैव फ्यू और नो मून, इनके क्या है जनरली क्या होते हैं, मून नहीं होते। क्या होते हैं, मून नहीं होते। आपने सुना होगा कि बृहस्पति के सबसे ज्यादा मून है, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा मून किसके हैं, बृहस्पति के, और उससे कम किसके हैं, शनि के। मून मतलब जो इनकी सैटेलाइट होती है, सबसे ज्यादा मून या हम कह देते हैं सैटेलाइट। आपने कभी नहीं सुना होगा अर्थ वीनस के भी मून होते हैं, तो जनरली इनके मून होते हैं। और इनमें क्या होती है, रिंग सिस्टम। आउटर में क्या होती है, रिंग सिस्टम, और इनमें मून नहीं होते। Have no ring system, much smaller than outer planet. छोटे छोटे से गिरे होते हैं और ये बहुत बड़े एरिया में होते हैं। और एस्टेरॉयड बेल्ट होती है ये वाली, इससे ये सेपरेट हो जाते हैं ये। और सवाल पता है बेटा क्या बना था आपके पेपर में कि एस्टेरॉयड बेल्ट किन किन दो ग्रह के बीच में है, तो मार्स और जुपिटर है ना, मार्स और जुपिटर। अगर आप याद रखोगे बृहस्पति, बृहस्पति और मंगल, क्या बेटा मंगल, इसके बीच में क्या पड़ती है, लिख लेना सारे साथी, एस्टेरॉयड बेल्ट। एस्टेरॉयड बेल्ट जिनमें उल्का पिंड और ये सब पाए जाते हैं, इसको कहते हैं हम एस्टेरॉयड बेल्ट। यही सवाल आपके टीसीएस के अंदर आया था। सर जीके के लिए मान पांडे कह, मनोहर पांडे की बुक पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। सैटर्न के सबसे ज्यादा नहीं बेटा, आप बृहस्पति के हो गए थे सबसे ज्यादा, सैटर्न के ज्यादा होते हैं, आप हो गया है ना। चलो हाँ, अब क्या हो गया भैया, सैटर्न के ज्यादा हो गए करंट अफेयर में, है ना, करंट अफेयर में सैटर्न के सबसे ज्यादा किसके हो गए, सैटर्न के, ठीक है, हाँ सही कह रहे हो। और सैटर्न के शायद 92 गिरह हो गए हैं, जहां तक मैं है 92 सैटर्न के हो गए हैं, ठीक है भाई, चलो बिल्कुल सही, समझ आया ना बेटा। इनर आउटर, बाहर आउटर है भैया गैस से भरा हुआ है, दूर का आदमी है गैस से भरा हुआ, अंदर का है तो भैया मजबूत है, हमारे साथ है, अंदर का आदमी है। और कैसे इनके कोई मून नहीं होते भाई, अंदर के आदमी के कोई दूसरे रूप नहीं होते, बाहर के आदमी के कैसे होते हैं, रूप होते हैं, बहुत सारे गिरह होते हैं, बहुत सारे आदमी साथ में चलते हैं। और क्या इनमें भैया रिंग सिस्टम होता है कि भाई जुड़ते जा रहे हैं दूसरे आदमी, अपने घर के आदमी में रिंग सिस्टम थोड़ी होगा। तो आप इस तरह से इनको याद कर लेना बेटा, है ना। चलो।
बहुत बढ़िया यार, ये तो मजा ही आ गया। Which of the following most reactive metal, अगर आपको पीरियोडिक टेबल पता है तो इसका आंसर आपको देने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और वैसे भी सोडियम को किस में रखते हैं हम, सोडियम को हम किसी चीज के अंदर रखते भी हैं, है ना। सोडियम को जनरली केरोसिन ऑयल, कौन सा बेटा, केरोसिन ऑयल होता है, उसके अंदर रखते हैं ताकि ये रिएक्शन ना कर पाए, बहुत रिएक्टिव एलिमेंट होता है। सर gk gs की कंप्लीट थ्योरी क्लास बिल्कुल लूंगा ना। अभी बेटा प्रीवियस ईयर पेपर आप देखो, उसके अंदर जानने की कोशिश करो कि आता क्या है, है ना। अगर जब जान जाओगे और मैं फिर थ्योरी पढ़ाऊंगा तो आप लिंक कर पाओगे सारी चीजें। चलो ए आंसर बिल्कुल ठीक है। अब ये उस टाइम का 31 जनवरी 2023 का करंट अफेयर था। क्वेश्चन आप पढ़ लेना, आंसर मैं बता देता हूं। सशक्त नारी सशक्त भारत, ये क्या है, इन्होंने फाउंडेशन डे सेलिब्रेशन करा था नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन के द्वारा। ये करंट अफेयर है, सशक्त नारी सशक्त भारत उसकी थीम थी। ये 2023 का Padma Vibhushan, the president of contribution in the field of, अब किसको पूछ लिया, ये पूछ लिया कौन से को मिला था पद्म विभूषण, तो आप बताओ कौन से को मिला था, तो कि-, किसको मिला था, मुलायम सिंह यादव को मिला था उस टाइम। पद्म विभूषण, पद्म श्री, ये सारे ही बेटा इंपोर्टेंट हो जाते हैं आपके पेपर के लिए। किसको मिलाया था, मु-, मुलायम सिंह को मिला था उस टाइम पद्म विभूषण 2023 के अंदर। Chola king Rajaraja ascend the throne, कब चोला किंग राजाराज असन ने अपने थ्रोन को असेंड करा था कि भाई सिंहासन पर बैठा था, तो 1985 में। ये पूरा हिस्ट्री का पार्ट है, कब चोला आए, कैसे आए, कहाँ कहाँ पे इन्होंने रूल करा, तो ये सब। राजेंद्र चोल कौन था, सबसे पहले नेवी कौन लाया, कौन नहीं लाया, नेवी से व्यापार किसने करा, तो ये सारे विषय थ्योरी के हो जाते हैं। Water movement cause meteorological event, atmosphere change in refer to. अब ये बताओ कितना, देखो मैं बताऊं ना आपको, ज्योग्राफी में अभी तक आप क्या पढ़ते हो बेटा, ज्योग्राफी में नहर, नाले, नदी, पर्वत ये सब पढ़ते हो, हिमालय की ऊंचाई कितनी है ये सब। पर बेटा सवाल देखो आजकल पूछ क्या रहा है, है ना, तब कह रहे हो फिर हार्ड है हार्ड है, तो बेटा हार्ड तो बनेगा ही ना वो पेपर। क्या कह देते हैं, उछाल कह देते हैं उसको, कि जहां वायुमंडल हवाओं वायुमंडल दबाव में परिवर्तन के कारण होने वाली जल की हलचल को क्या कह देते हैं, उछाल या सर्ज कह देते हैं। ठीक है भैया, wind osmotic pressure, water front, wave front, ocean front, ऐसा कुछ नहीं, सर्ज आ रही है जिन्हें हम लहरें भी कहते हैं, लहरें भी आती हैं। ठीक है, 20 का बी जिसने भी दिया है सैल्यूट है गुरु, आप बहुत अच्छी तैयारी में हो। Who founded Indian League in 1985? तो भैया शिशिर कुमार घोष के द्वारा। किसके द्वारा? और यही हमारा 1885 में क्या बनी थी, कांग्रेस बनी थी। इसके मिलके क्या बनी थी, कांग्रेस। ये मैं पहले भी करा चुका हूं, शिशिर कुमार घोष आंसर है। ठीक है।
सर सिर्फ नॉन टैग क्लास होगी? हाँ, नॉन टैग टैग दोनों चल रही है बेटा, टैग का तो कोई सवाल ही नहीं है, नॉन टैग की कमी थी वो आपकी हम पूरी कर रहे हैं। चलो, मणिपुरी मणिपुर का एक मान्यता प्राप्त शास्त्रीय नृत्य, धार्मिक आध्यात्मिक नृत्य है जिसे किस भगवान देवी देवता, अगर जिसने मेरी डांस की क्लास देखी है ना बेटा, वो इसको नहीं गलत करेगा, क्योंकि मैं सारी चीजें बता के चला हूं। किसको करता है बताएंगे सारे साथी। तो भैया लॉर्ड राधा कृष्णा को, जो मणिपुरी डांस होता है ना, वो रिप्रेजेंट राधा कृष्णा करता है। जैसे मैंने आपको बताया था कुचिपुड़ी किसको रिप्रेजेंट करता है, तो लॉर्ड शिवा को रिप्रेजेंट करता है। भारतनाट्यम लॉर्ड शिवा को रिप्रेजेंट करता है। वैसे ही लॉर्ड कृष्णा और राधा को मणिपुरी डांस, जो मणिपुर का क्या है भैया, राजकीय डांस या भारत का शास्त्रीय नृत्य है, लॉर्ड कृष्णा है ना, कृष्णा मैं तेरी दीवानी, वो वाली चीज से आप याद रखोगे मणिपुर जाके। बंगाल में अकाल कब आया था? तेईसवें का आंसर बताएंगे, बंगाल के अंदर अकाल कब आया था? तो कब आया था? 1943 में, जब वर्ल्ड वार होना स्टार्ट हुआ था। क्या हुआ था? वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था, भारत के सैनिक गए थे, तभी भारत के अंदर अकाल आया था। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चला था, भारत छोड़ो आंदोलन, और ये सही समय पे चलाया गया था। किसके द्वारा? गांधी जी के द्वारा। उन्होंने भाप लिया था कि भारत की स्थिति बुरी होने वाली है, लोगों को जोड़ लो, और ये नारे सब, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये सब सुभाष चंद्र बोस द्वारा इस टाइम ही दिए गए थे। चार आंसर जो भी दे रहा है बहुत ही सही है। चौबीसवें का आंसर बताओ। तो ये क्या है, जैसे आपको किसी ने अरेस्ट कर लिया, पुलिस आपको पकड़ के लेगी, और या तो 24 घंटे के अंदर वो कोर्ट में नहीं ले जा रही, या आपको पकड़ के रख रही है, तो आपके कुछ राइट्स हैं जो आपको कॉन्स्टिट्यूशन में दिए हैं, और वो आर्टिकल 22 के अंदर दिए गए हैं, है ना। आर्टिकल 22 में। आर्टिकल 19 में है freedom to speech, freedom to speech, जिसके द्वारा क्या है, आजकल न्यूज चैनल पे या कहीं भी लोग बोल रहे हैं, यही आर्टिकल है जो काम कर रहा है। बाकी हमारा आंसर आर्टिकल 22 हो जाता है। ये 25-26 हमारे जो धार्मिक संस्था है ना, उनसे जुड़े हुए हैं। Identify the following statement, river of Kerala correct. Kerala के बारे में 25 का आंसर देना है, क्या होगा, क्या करेक्ट है? तो तीनों करेक्ट हैं भाई इसमें कि वन टू थ्री तीनों के तीनों करेक्ट हैं। Longest river Kerala Bharathapuzha Annamalai, Periyar largest river Kerala, Pamba river Kerala की क्या है, वेम्बनाड देश से निकलती है। ठीक है, लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट में फर्क समझना आप, लार्जेस्ट को देख के ये मत सोचना ये गलत है, लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट में फर्क है। जैसे अमेज़न और हम क्या नील नदी को देखते हैं कि भाई लार्जेस्ट कौन सी है और लॉन्गेस्ट कौन सी है, तो वैसे ही ये है, है ना। सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर।
उस्ताद अमजद अली खान क्या बजाते हैं ये बता दो। अमजद अली खान जी छब्बीसवें में क्या बजा रहे हैं? तो ये बजा रहे हैं रबाब। क्या बजा रहे हैं? राब, जिसे हम कह देते हैं राब। विच फॉलोइंग इंस्ट्रूमेंट राब बजाते हैं। सब तंबूरा लगा के आएंगे, तंबूरा पर बजाते क्या है उस्ताद अमजद अली? राब। अब आपका क्या काम है कि राब डालना गूगल पे और उसकी फोटो देखना, भाई इसका इंस्ट्रूमेंट कैसा होता है, तो आपको अलग ही आनंद की अनुभूति होगी। और मेरा भाई शेयर भी कर दो, पहली बार कोई Ever Exam ही करा रहा है आपको ऑफिशियल जीके के पेपर यूट्यूब के अंदर, है ना। आप देख लो जाके, तेईस के अभी तक ऑफिशियल किसी ने नहीं कराए। चलो मेरे भाई आ जाओ। अब ये लेबल है, अब आपको बताना है भैया फर्स्ट सेकंड टॉपिक, ये इकोलॉजिकल पिरामिड है। इकोलॉजी की भी अच्छी क्लास होती है, इकोलॉजी का पोर्शन आपके पेपर में अच्छा आ रहा है, वो भी हम देखेंगे। अब आप ये बताओ कौन सा टॉपिक लेवल कौन से लेवल पे जाएगा, बताओ। First trophic level, second, third, fourth, जैसे जैसे ऊपर बढ़ेगा वैसे वैसे ये होता चले जाएगा। बताओ कौन कौन सा किस किस पे आएगा। तो जैसे अगर हम देखें पहले का, तो अगर पहले का देखें तो जू प्लैंकटन या फाइटोप्लैंक्टन कौन सा आएगा? जू प्लैंकटन, फाइटोप्लैंक्टन या फिर दो। देखो दो में कॉमन दे रखा है। अगर हम ऊपर का ट्रॉपिक लेवल देखें, आओ इसको ना मैं आपको ना, आप कहोगे सर बढ़िया से बताओ आप, ऐसे नहीं हमारे समझ में आना चाहिए। देखो ये समझा देता हूँ आपको, जू प्लैंकटन और क्या है भैया फाइटोप्लैंक्टन, ये है। देखो ये अगर आपको समझ में आ गया तो चीजें समझ में आ जाएंगी। देखो पहले लेवल पे क्या है हमारा फाइटोप्लैंक्टन, क्या है आपको दिख तो रहा होगा, फाइटो, जू प्लैंकटन और फिर फिशेज आ जाती हैं और फिर एनिमल और ह्यूमंस आ जाते हैं। समझे बेटा? Primary producer, first order consumer, secondary intermediate और टॉप प्रेडेटर, ये एक इकोलॉजिकल पिरामिड आपको दे रखा है। अब आ जाओ, आप उत्तर कैसे नहीं दे पाओगे, अब दे लो उत्तर, क्या दोगे? अगर हम फाइटोप्लैंक्टन देखें तो हमारा पहला क्या है भैया, फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल फाइटोप्लैंक्टन। अब आप मिलाओ जो मैंने आपको बताया, अब आप मिला दो जो मैंने आपको बताया बेटा, आप गलती मत कर देना, एक से ही आंसर आ रहा है इसका, दिखाया था ना बेटा। अगर सेकंड की बात करो जू प्लैंकटन, तो भैया यही है हमारा ऑप्शन तो आ गया ना। और एक और है इसमें, एक और चीज समझ लेना, दस परसेंट का ना एनर्जी डाउन होता चले जाता है। जैसे यहाँ पे एक हजार पाउंड एनर्जी है तो इससे ऊपर जाओगे तो सौ पाउंड, अगर एक हजार का एक बटे दस करोगे तो दस चली जाएगी, और इससे ऊपर जाओगे तो एक बटे दस परसेंट, मतलब दस परसेंट का ऊर्जा ह्रास होता है। क्या होता है? ऊर्जा ह्रास, जिसे कह देते हैं कि ऊर्जा ह्रास होता है दस परसेंट का, जैसे जैसे ऊपर चलते जाते हैं। ठीक है भाई, सत्ताईस का डी आंसर जिसका भी था बहुत ही ठीक था। चलो।
अट्ठाईसवां, फरवरी की तेईस की बात है, supreme court governor of Andhra Pradesh. भाई एक जज साहब थे अब्दुल नजीर जी, इन्हें आंध्र प्रदेश का क्या बना दिया गया था? जज थे और इन्हें गवर्नर बना दिया था। इंटरनेट मोबाइल एसोसिएशन, ये लेटेस्ट करंट था भैया, कौन है इससे ये पूछा गया था, तो उस टाइम के सुभो रॉय क्या थे, इंडियन मोबाइल एसोसिएशन। जैसे अभी कल भी सवाल आया था डीजीपी नैना कौन बनी है, वैसे ही ये सवाल उस टाइम का करंट था। अब इस करंट को देख के ना आप ऐसा मत सोच जाना ये तो उन्नीस का करंट है, बीस का करंट है, कब का है। अब इसको समझने की कोशिश करना कि भाई ये तो पूछता क्या है, ये ऐसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के हेड पूछ रहा है जो आप जनरली अवॉइड करते हो कि भाई ये नहीं आएगा, खुद से ही ज़्यादा समझदार बनते हो, तो ये चीज़ देख लेना आप। बिंबिसारा जीविका को कहाँ पे उसने भेजा था कि रॉयल डायनेस्टी में। तीस का आंसर बताओगे सारे साथी। तो अवंती है ना, बिंबिसारा सेंट जीविका एक royal physician to treat ruler of dynasty, Avanti के डायनेस्टी को ठीक करने भेजा था। अब अवंती पे पुष्यमित्र करते थे या अशोक करते थे, या आपको बताना है कौन राज करते थे। बिंबिसार थे, उनके दो पुत्र थे, उन्होंने एक को जीविका जो इनके कोर्ट में रहता था, जो इनके फिजिशियन थे, डॉक्टर थे, उसको अवंती भेजा था। चलो, पॉलीसैकेराइड, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड और एस्टर को किस रूप में जाना जाता है? देखो यार ये सवाल बहुत टॉप का है और 80% बच्चे इसको ना बेटा गलत करेंगे, क्योंकि मेटाबोलाइट दे देता तो आप शायद समझ के सही कर देते, पर इसने प्राइमरी, सेकेंडरी और नन ऑफ the above और बूथ प्राइमरी सेकेंडरी दोनों ही दे दिया। तो ये पॉलीसैकेराइड, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, ये ईस्टर सारे कैसे हैं? सेकेंडरी मेटाबोलाइट हैं। कैसे हैं बेटा? सेकेंडरी मेटाबोलाइट के अंदर आते हैं। पहले में फैट वैट ये सारी चीजें आ जाती। How many division ocean floor, अगर आपने उस टाइम पढ़ा है तो चार होती हैं। चार होती है कौन सी? एक तो कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल स्लोप, क्या होती है? कॉन्टिनेंटल स्लोप। एक कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल सेल्फ, क्या होती है बेटा? कॉन्टिनेंटल सेल्फ। और ओशियन सी क्या होती है बेटा? ओशियन सी। और एक होती है ओशियन सी बेड, क्या होती है? ओशियन सी बेड। ये चार तरह की ओशन की फ्लोर होती हैं, उस डायग्राम में शायद आपने देखा भी हो। चलो, द वेन्यू ऑफ 1948 जिसमें भारत के हॉकी ने गोल्ड जीता था इंडिपेंडेंट के बाद, कहाँ पे हुए थे? ये तो करा चुका हूं बेटा, लंदन के अंदर ये हुए थे। कहाँ पे हुए थे बेटा? लंदन के अंदर। 1948 के ओलंपिक लंदन के अंदर हुए थे। आजादी के भारत हॉकी ने, किसने बेटा? हॉकी ने क्या जीता था इसमें? गोल्ड जीता था, गोल्ड। और इसके कैप्टन कौन थे? अक्षय कुमार की अगर आपने मूवी देखी है, किशन सिंह, क्या थे वो? मूवी बनी थी ना, इसी पे बनी थी, किशन सिंह इसके थे कैप्टन, इस टीम के, हॉकी टीम के कैप्टन थे। लंदन के अंदर ये गेम हुआ था। तैतीस हो चुका है, चौंतीस पे आ जाओ। चौंतीस का बताओ क्या होगा?
Which of the following regarding judicial power of Indian president, भाई साहब ये सवाल तो आपके बहुत ही हाई लेवल का है। जुडिशियल पावर की कोई भी lesser punishment place of one original punishment, which of the following regarding the judicial power incorrectly match है, है ना। तो भैया ये लेसर कर सकते हैं, यही इसका इनकरेक्टली मैच है। Communication charge one from punishment to another form, एक जो चार्ज लगते हैं वही लगाते हैं। ये तो ये मान के चलो इन्होंने कोई जुडिशरी का पेपर उठा के आपके सामने रख दिया कि भाई अब इसका आंसर बताओ, पता नहीं कहाँ से सवाल को उठा के लाए हैं, पर ये lesser punishment one original punishment से कर सकती है, ये गलत है। क्योंकि अगर आप देखो, अगर आपका ट्रायल कोर्ट में मैटर चल रहा है, हाई कोर्ट गए या फिर सेशन कोर्ट में गए आप, तो उसमें क्या लेसर पनिशमेंट हो जाती है, सुप्रीम कोर्ट गए तो और भी लेसर हो जाती है। तो इसका ये काम है और इसने इनकरेक्टली पूछा है। देखो ये नेशनल प्लानिंग कमीशन ने की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, जैसे अभी मैंने करंट आपको कल परसों कराई थी ना, उस टाइम 15 से 20 पर कैपिटा मंथ होती थी। अभी तो कुछ कैपिटा कितनी अट्ठावन हजार कुछ कैपिटा पर इनकम चल रही है, उस टाइम 15 से 20 पर कैपिटा मंथ होती थी इनकम। और ये क्या था, मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग 1938 के अंदर। अब 38 के लिविंग स्टैंडर्ड पूछ लिए, तो अगर इसको गुणा कर दोगे आप 100 से, 100 या 500 से, तो अब के लिविंग स्टैंडर्ड आ जाएंगे, ठीक है। तो ये उस टाइम का था, ये तो बहुत लोग गलत करेंगे क्योंकि ये तो ऐसा सवाल है शायद ही कोई पढ़ाता हो आपको, पर प्रीवियस ईयर है बेटा, फायदा यही है कि अगर ये रिपीट कर गया तो जैसे ही आप 15 से 20 देखोगे नितिन सर ने पढ़ाया, मारो भैया चलो आगे। नाइन्थ अक्टूबर मॉर्निंग शिफ्ट कब का सर? भाई नाइन्थ अक्टूबर मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है, आप देखना इसको, है ना। लिंडमैन लॉ, ठीक है, हाँ बढ़िया, ये ठीक कह रहे हो आप। Water silk mermaid stage blanket weed are another name of, है ना, ये नाम पूछ लिया आपसे किसके नाम है, तो स्पाइरोगैरा, इसको ना खा सकते हैं। कुछ एल्गी ऐसे होते हैं बेटा जो हमारी स्किन हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होते हैं। जनरली ना जो ठीक से क्लास के, जिन्हें क्लास लोग कह देते हैं, जैसे मोदी जी और सब, ये सारे एल्गी खाते हैं क्योंकि ये प्रोटीनियस होते हैं और बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। कुछ के नाम देख लो, आ जाओ बेटा, क्योंकि ये हेल्दी है, मोदी जी खा रहे हैं तो भैया आप नाम तो जान ही सकते हो इनके, क्यों नहीं जान सकते बेटा, जान सकते हो ना, आ जाओ, ये नाम याद रख लेना, सारे रट लेना इन नामों को, ये नाम रट लेना। ये आता है एक सवाल इनसे कि भाई इसका क्या नाम है, इसका क्या नाम है। अब ये आपका काम है कैसे रटोगे। देखो स्पाइरोगैरा को हम क्या कहते हैं, पोंड सिल्क या पोंड स्कम, है ना, पोंड सिल्क या पोंड स्कम। चारा एक होता है स्टोन वोट, अलवा होता है सी लेट्यूस। अब ये आपको समझ नहीं आएंगे, पर अगर आप इनको देख लोगे थोड़ा सा, देखो ये आता है कोलेरा, क्या होता है, स्पेस एल्गी। स्पेस में इसको खाने के लिए ले जाते हैं, वहां ना कोई फूड नहीं ले जाते। ये एल्गी इतने प्रोटीनियस होते हैं, आपने एक खा लिया 5 दिन तक आपके अंदर प्रोटीन की क्षमता बनी रहेगी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसको देख लेना सारे को आप, लिस्ट को मैंने लगा दिया, पीडीएफ में मिल जाएगी।
How many cell do large animal have, large animal में कितनी सेल होती हैं ये बता दो। तो भैया कितनी बिलियंसों में होंगी, है ना, कि भाई बड़े एनिमल है तो सेल्स अगर बिलियंस में नहीं हुई, जैसे आप कहते हो प्लेटलेट्स कम होती, प्लेटलेट एक सेल का ही तो फॉर्म है, अगर बिलियंस में नहीं होगी तो आपको डेथ हो जाओगे। तो हमारा आंसर हो जाता है बी। मैंने ट्वेल्थ में पढ़ा था, अब पढ़ने की जरूरत है बेटा। एसएससी कहती है हम तो ट्वेल्थ बेस का पूछते हैं, और ट्वेल्थ भी नहीं बेटा, वो कहते हैं हम तो टेंथ बेस का पूछते हैं। तो अब आपको करनी है तैयारी उसकी। अप्रोक्सीमेटली कितनी पॉपुलेशन 1919 में क्या एग्रीकल्चर को सपोर्ट करती थी, तो कितनी थी? पैंसठ परसेंट। अब कितनी हो रही है बेटा? अब अगर हम अब बात करें तो ये चौवन परसेंट के करीब है ना, कहीं चौवन है, कहीं अड़तालीस से चालीस चौवन तक आप मान लो, अब इतनी है, मतलब आधी पॉपुलेशन अभी भी एग्रीकल्चर में है। 1919 में 65% एग्रीकल्चर से रिलेटेड थी। अब ये उस टाइम की करंट अफेयर है 2022 की, ये आपसे पूछ ली गई है कि भाई ये क्या आंसर होगा। तो उस टाइम समर्थ नाम से क्या था, ये इनिशिएटिव लिया गया था कि भाई एमएसएमई में इनको लोन दो। क्या था? समर्थ। एक बार सवाल को पढ़ना कि 20 की करंट अफेयर पूछी है तो समर्थ नाम का। अब समर्थ में आपको एक चीज करनी है कि इसके अंदर क्या क्या कितना कितना बेनिफिशियली आदमी को मिलता है या वोमेन्स को मिलता है, ये आपको सबको देखना है। अनलॉफुल एक्टिविटी के लिए 2022 में प्रेसिडेंट ऑफिसर अपॉइंट करे थे, तो वो कौन करे थे ये बताएंगे। तो जस्टिस दिनेश कुमार शर्मा जी। कौन करे थे? जस्टिस दिनेश कुमार शर्मा, जो यूपा लगा देते हैं ना, जैसे किसी ने अनलॉफुल एक्टिविटी करी कि कुछ ऐसा कर दिया जो सरकार के खिलाफ है तो यूपा लगा देते थे, तो उसको रिव्यू करने के लिए क्या इसमें फॉर्मेशन चेंजेस करने चाहिए, तो दिनेश कुमार शर्मा की 22 में कमेटी बैठी थी। अब क्या है, which of the following fundamental upon protect the sovereignty unity integrity of India. अब तभी तो कहता हूं मेरे भाई, आपको फंडामेंटल राइट्स पढ़ने सारे जरूरी हैं कि किसके अंदर क्या है। जैसे ई के अंदर है प्राकृतिक को बचाव, प्राकृतिक का बचाव, जिसे वाइल्ड लाइफ का वो कहते हैं कि वाइल्ड लाइफ का प्रोटेक्शन करना आपकी जिम्मेवारी है। एक ऐसे ही 51 ए ई के अंदर है ये, और 51 ए सी के अंदर क्या है, देश की आप अखंडता, एकता और संप्रभुता को सुरक्षित रखने के लिए अपनी ड्यूटी निभाओगे। चलें, चलो सर मुझे पल्ले नहीं पड़ रहा। बेटा बताओ आपको क्या चीजें समझ नहीं आ रही, मैं वही बताऊंगा, है ना। प्रीवियस ईयर है सवाल है बेटा ये, है ना, प्रीवियस ईयर सवाल करा रहा हूं आपको, इनके क्या आप सोच सकते हो, क्या समझ सकते हो, वो सब चीजें बता रहा हूं। चलो, which of the following saccharin का करेक्ट है। भाई सैक्रीन एक शुगर होती है, तो आप बताओगे कि इसमें क्या करेक्ट है। It is use artificial sweetener for diabetic, है ना। सैक्रीन वाली जो आप देखते हो ना कि भाई मुझे शुगर लेस क्या होती है बेटा, जो कहते हैं ना मुझे शुगर लेस शुगर दो, तो वो यही सैक्रीन को मांगते हैं। आर्टिफिशियल स्वीटनर होती है, जनरली गन्ने या इन सब का यूज करके नहीं बनाई जाती, और डायबिटिक पेशेंट जो चीनी नहीं खा सकते उसके लिए ये क्या होती है सैक्रीन बेटा, बहुत ही जरूरी होती है और मतलब ठीक रहती है, उसको ज़्यादा परेशानी नहीं होती डायबिटिक के पेशेंट को। ठीक है, चलो अगला देख लेते हैं नेशनल स्पोर्ट्स डे। तो भैया उनतीस अगस्त, अभी मैंने कल के करंट में बताया था पंद्रह जनवरी को क्या महाराष्ट्र ने, महाराष्ट्र ने क्या बनाया है, स्टेट स्पोर्ट्स डे, है ना, स्टेट स्पोर्ट्स डे। और पहला राज्य है ये जो ऐसा करने वाला है के डी जाधव के बर्थडे पे, के डी जाधव के बर्थडे पे क्या ये बनाया गया। उनतीस अगस्त को भारत के अंदर बनाते हैं हम क्या, sports day. Which of the following year enactment right to information act आया था 2005 के अंदर, है ना। ऑप्शन ऐसे दे दिए कि काट दोगे। और इसको भैया लाने में जो अरविंद केजरीवाल <laughs> खांसी वाले आदमी है ना, उनका विशेष योगदान था। आर्टिकल इसको राइट टू इंफॉर्मेशन जो अभी आरटीआई लगा, कितनी वैकेंसी है, कितने फार्म भरे गए, वो इसी से ही पूछते हो दोस्त आप। ये कब कौन से अमेंडमेंट से आया था आपको ये बताना है। जो नेशनल कमीशन आया था वो कौन से अमेंडमेंट से आया था। तो इसमें अगर 86 को देखें तो ये तो फंडामेंटल ड्यूटी में क्या जोड़ा गया था कि चौदह साल के बच्चों को एजुकेशन जरूरी है, एजुकेशन के लिए, तो 89 हमारा आंसर हो जाता है। ये लैंग्वेज जोड़ी गई थी, क्या जोड़ी गई थी लैंग्वेज, जो सबसे लास्ट की लैंग्वेज थी 92 से। कुछ इंपॉर्टेंट आपको दिखा देता हूँ, करा देता हूँ, आपके लिए ज़रूरी हो जाते हैं। और उनकी ना बस मैं इसमें एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप ना इसमें बेटा इनकी ईयर याद रखना, ये है ना, इनकी ईयर याद रखना, क्योंकि सवाल ईयर से बना रहा है वो कि भाई वो पूछेगा सीधा सीधा कि 42 अमेंडमेंट कब हुआ था, तो 1967 के अंदर। वो पूछेगा 99 अमेंडमेंट कब हुआ था, जो जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन है वो 2014 में। वो पूछेगा 86 2002 में, ये बहुत बार पूछ रखा है। वो पूछेगा 73 और 74 जो पंचायत राज के लिए था वो कब आया, तो 1992 में। 61 जो वोटिंग एज को करता है 21 से 18 कर दी थी, वो कब आया, 1988 में। तो बेटा इनके ईयर याद रख लेना, बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। सर छः चौदह यार बड़े के लिए इलेक्शन आर्टिकल 21, हाँ 86 आर्टिकल 21 वही तो बता रहा हूँ बेटा मैं, वही तो आपको बता रहा हूँ। ये सारे ना इनके बस ईयर याद रखना कि कब कौन सा आया था। ये रहा है education till the early age of care is six, है ना। चलो अगला देख लेते हैं, 89 होगा बिल्कुल साथ ही 89 आंसर है। What device John Ambrose Fleming invent उन्हें help to make radio television electronic. अच्छा ये और बहुत अच्छा सवाल है कि भाई जो रेडियो टेलीविजन इन सबको बनाने में यूज हुआ था वो क्या इन्वेंट करा था जॉन एम्ब्रोज फ्लेमिंग ने, तो ऑस्किलेशन वॉल्व, है ना। ये ऑस्किलेशन वॉल्व ऐसा था कि इससे ये टेलीविजन में भी काम आता था, टेलीफोन में भी, रेडियो में जो बात होती थी एक दूसरे जगह बेटा क्या जाता था, सॉरी एक दूसरी जगह क्या जाता था, वही जाती थी, वो ऑस्कुलेशन वॉल्व इन्होंने ही इन्वेंट करा था। सिक्सटी फर्स्ट भाई वही बता दिया था मैंने आपको। सैतालीस का आंसर बताएंगे क्या होगा, तो सैतालीस का क्या है, ये देखो करंट है। Reserve Bank of India master micro finance define the collateral free given to household having annual household income तीन लाख तक है, तो उसको रिजर्व बैंक ने माइक्रो फाइनेंस में फ्री लोन देने के लिए उस टाइम बात करी थी। जैसे मुद्रा है ना, मुद्रा मुद्रा है बेटा, उसके अंदर एक लोन दिया जाता है एमएसएमई, क्या दिया जाता है एमएसएमई। तो ये वाला लोन जो तीन लाख से कम इनकम वाले हैं उनको लोन मिल सकता था। Which of the following year data poverty collect by NSO, है ना, कौन सी पब्लिश डेटा करती है, तो ये नीति आयोग करती है बेटा। क्या करता है नीति आयोग, पॉवर्टी का डेटा, पॉवर्टी का डेटा नीति आयोग करती है, एनएसओ के द्वारा कलेक्ट किया जाता है, पब्लिश करती है नीति आयोग। याद रखेंगे। देखो सारे सवाल आपके अगर रोज अखबार भी पढ़ रहे हो ना, दस सवाल तो उसी से निकल आएंगे। हिंगराज टेम्पल माता मंदिर कहाँ पे है, तो ये बताया था आपको, पहले भी पढ़ाया है, पाकिस्तान के बलूचिस्तान में। कहाँ पे, पाकिस्तान के बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान के अंदर ये पड़ता है हिंगलाज टेम्पल, ये याद रखेंगे। लास्ट सवाल है हमारा पचासवां सवाल। देखो सारे प्रीवियस ईयर थे ना बेटा, देखो सवाल को जानने की कोशिश करो कि पूछ कहाँ से रहा है, ऐसे ही सवाल ये फिर पूछेगा। राउरकेला कब कोलेब्रेशन किसके हुआ था, है ना, सेकंड उसमें हुआ था, तो किसके द्वारा हुआ था, तो ये जर्मनी से था। किससे, जर्मनी से। ये जो हमारा सेकंड प्लानिंग कमीशन आया था ना, second planning commission, planning commission, तो उसी में आई थी, हम इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया था और वहीं पे जर्मनी के सहयोग से राउरकेला प्लांट 1959 के अंदर सेटअप हुआ था। ठीक है मेरे भाई, अब बताओ कोई समस्या का विषय हो तो आपको कैसे लग रही है प्रीवियस ईयर की क्लास? वाकई में यार जबरदस्त है, इससे आपको जानने का मौका मिल रहा है कि आप कहाँ तक इंप्रूव कर सकते हो, क्या कर सकते हो, क्या नहीं। अब जैसे आपने कुछ सवाल लेके यार इसमें मैं तो बिल्कुल नहीं लूँ, तो आप उस पर काम करोगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। चलिए मिलते हैं फिर एक और क्लास में। जय हिंद, वंदे भारत। और एनरोल कर लो भैया जेई में जिसको सिलेक्शन लेना है, है ना, इन सब चीज़ों के अंदर। जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलते हैं भाई, लाइक कर देना क्लास को, मेहनत से आपके लिए चीजें लाते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। जय इंजीनियर, विजय इंजीनियर।